balcony में प्लम्बर पॉइंट की बात करें, बहुत बारी होता है कि हमें ना प्लम्बिंग का पॉइंट चाहिए होता है balcony में, और आप अगर एक अपार्टमेंट में हैं और आप अपने अपार्टमेंट का इंटीरियर कर रहे हैं तो आपके बिल्डर ने वो पॉइंट नहीं दिया होता है, तो आपको समझ नहीं आता है आप क्या करें। अपने प्लम्बर को बोलते हैं, बिल्डर को बोलते हैं, तो बोलता है बन नहीं सकता। तो मैं आपको बहुत छोटा सा हैक बताता हूँ। हमेशा कोशिश करिए कि जो भी balcony में प्लम्बिंग पॉइंट बनाना चाहते हैं वो क्लोजेस्ट प्लम्बिंग शाफ्ट से या bathroom से हो। तो अभी मैं पीछे एक bathroom में था, इसके बाहर ये बेडरूम है और इसके तुरंत बाहर एक balcony है। तो हमने क्या किया, उस bathroom को चिजल करते हुए यहीं पर एक पॉइंट बना लिया। तो ये एक पॉइंट अगर आप देखें तो ये एक पॉइंट अंदर से कवर होके आ गया और इस प्लास्टर को हम कवर कर देंगे तो बाद में ना इस पॉइंट का कोई झगड़ा ही नहीं होगा और इजीली बना सकते हैं। इसके लिए हम कोई स्ट्रक्चर का चेंज नहीं कर रहे, हम कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं कर रहे और अपने लिए एक सुविधा क्रिएट कर रहे हैं। सिंपल सा काम करना है, जो भी bathroom क्लोजेस्ट हो, जो भी प्लम्बिंग शाफ्ट क्लोजेस्ट हो, उसी balcony को आप अपनी वॉशिंग balcony या एक प्लम्बिंग पॉइंट की जहाँ रिक्वायरमेंट हो वो यूज़ कर सकते हैं। मैं हमेशा मानता हूँ एक बड़े घर में प्लम्बिंग पॉइंट्स, इलेक्ट्रिक पॉइंट जितने ज़्यादा होंगे उतना अच्छा होगा, क्योंकि पता नहीं कौन सी चीज़ की ज़रूरत कब पड़ जाए।